दोस्तों मैच खतम होने के बाद रोई शर्मा ने बांगलादेशी खिलाडियों द्वारा अक्षर पटेल को जान बूच कर इंजट करने पर दिया हैरान कर देने वाला बयान लेकिन फिर इसी ओवर में बांगलादेशी फिल्टर ने बॉल को अक्षर पटेल की ओर थ्रो कर दिया जिसकी वाज़ा से अक्षर पटेल की इंज़री और भी जादा बढ़ गई और फिर अगले ही ओवर में अक्षर पटेल आउट हो गए और टीम इंडिया के साथ से ये निकल गया जिसके बार रोई शर्मा ने ये कहा कि अगर बांगले देशी खिलाडी के थ्रोज से एक्षर पटेल इंज़र ना होते तो मैज टीम इंडिया असानी से जीच जाती दोस्तों इस बारे में आपकी क्या रहा है कमेंट करके जरूर से बताईए